दोस्तों, आज मेरी बालकनी में इतने सारे Brahma Kamal के फूल एकदम आसपास के लोग भी देख के चौकित रह जाते हैं। सौ से भी ज़्यादा और एकदम इतनी प्यारी प्यारी खुशबू की पूछिए ही मत। सिर्फ मेरी बालकनी में ही खुशबू नहीं है, मतलब आसपास के जो मेरे नेबर्स हैं उनके आसपास भी ये खुशबू फैल रहा है। और ये जो खुशबू है ना, कोई मतलब स्ट्रॉन्ग खुशबू नहीं है, लेकिन एकदम धीमी धीमी खुशबू, एकदम प्यारा सा खुशबू। एक ही फूल अगर रख देंगे ना तो वो भी एकदम खुशबू चारों तरफ फैल जाएगा। Hello everyone, welcome back to my channel जिसका नाम है Happy Garden and Vlogs और मैं हूं आपकी गार्डनर फ्रेंड लोपा। तो दोस्तों देखिए, मेरी बालकनी में आ, दो बड़े बड़े प्लांट है जो मैं आप लोगों के साथ पिछले वीडियो में भी शेयर की थी, और छोटे छोटे कुछ प्लांट्स है और हर किसी प्लांट में कोई ना कोई फूल तो खिला है। लेकिन जो बड़े बड़े दो प्लांट है ना, तो उसमें से उसमें बहुत सारे फूल खिले और पिछले दो दिन में भी कुछ फूल खिले थे, आ, उन्हें मैं रात को ही मंदिर में चढ़ा दी थी। और आज तो एकदम सौ से भी ज़्यादा है फूल, तोड़ते तोड़ते मैं थक गई और कुछ बाकी भी रह गए थे जो मेरे नज़र में नहीं आई थी। तो इतना प्यारा सा फूल है दोस्तों, सफ़ेद कलर का एकदम कमल जैसा फूल है और बीच में एक प्यारा सा एक लटका है और एकदम मतलब सफ़ेद कलर का जो पिटल्स है ना, बहुत ही प्यारा लगता है। और अभी तो ये रात के साथ साढ़े नौ बजे ही और थोड़ा सा देर जैसे ग्यारह बज जाएगा ना, ये एकदम से खुल जाएगा, इसके पिटल्स जो है पूरी तरह से खुल जाएगा और एकदम बहुत ही प्यारा लगेगा। लेकिन इतने देर तक हम लोग जागते नहीं, तो इसलिए मैं दस साढ़े दस बजे मैं तोड़ लेती हूँ। जब भी फूल खिलते हैं तोड़ के मैं मंदिर में लगा लेती हूँ, क्योंकि सुबह सुबह आप जब देखोगे तो एकदम फिर जैसे कली जैसा बन जाएगा, मुरझाकर कली जैसा बन जाएगा। सुबह सुबह आपको बिल्कुल भी खिलते हुए नहीं दिखेगा। तो अगर इसको आप देखना है तो रात को ही जाग के ही देखना पड़ेगा। मतलब अगर आप रात दस बजे तक जागोगे तो आपको दिख जाएगा, एकदम प्यारा सा सफ़ेद कलर का, बहुत ही अच्छा लगता है। और इतना सारा फूल के चारों तरफ दिखता है और हर कोई इसे देखता ही रह जाता है। हर साल जो बारिश में बारिश के मौसम में ये बहुत ही ज़्यादा फूल खिलता है। लेकिन वैसे भी तो कहा जाता है कि साल में एक ही बार खिलता है, लेकिन मेरी बालकनी में बारह महीने ये खिलते हैं। लेकिन जो बारिश जब होता है ना, तब सौ से भी ज़्यादा फूल खिलते हैं, बहुत सारे फूल खिलते हैं। लेकिन और बारह महीने जो है, एक दो ऐसे कभी-कभी एक महीने में, दो महीने में ऐसे खिलते रहते हैं। और जब इतने सारे फूल खिलते हैं तो इसका खुशबू तो लाजवाब होता है एकदम, मतलब चारों तरफ नेबर्स के आसपास उनके तरफ भी ये खुशबू चला जाता है और बहुत ही प्यारा लगता है। तो ऐसे लगता है कि हाँ, मेरी मेहनत रंग लाई है। तो देखिए मैं तोड़ ली हूँ, थोड़ा थोड़ा करके तोड़ रही हूँ क्योंकि बहुत सारा है, हाथ में भी नहीं आ रहा है। तो थोड़ा थोड़ा तोड़ के मैं अभी मंदिर में लगा लूँगी। तो दोस्तों ये जो है इस फूल का खासियत है कि ये पत्तियों से ही ग्रो होता है। अगर आप इसका जो लीफ है ये लंबा वाला है, एक लीफ आप तोड़ लोगे, तोड़ के आप मिट्टी में लगा लोगे थोड़ा सा सैंड मिला के, तो ये थोड़े ही दिन में ये जड़ पकड़ लेगा। लेकिन फूल तभी नहीं खिलेंगे, ये फूल खिलने में शायद एक डेढ़ साल तो लग ही जाएगा। लेकिन जब छोटा होगा ना तो ज़्यादा फूल नहीं खिलेगा, एक दो खिलेंगे। लेकिन जब ये बड़ा हो जाएगा ना तो बहुत सारे फूल खिलते हैं बारिश के मौसम में। तो इसके जो पत्तियों में से छोटे छोटे एकदम डट जैसा पहले ये कली निकलेंगे, फिर ये धीरे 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 ग्रो करके शायद पंद्रह दिन लग जाएगा ये पूरी तरह से फूल खिलने में। तो देखिए यहाँ पर मैं मंदिर में लाकर लगा दी हूँ, और भी मतलब जगह नहीं हुआ मंदिर में तो उसके ऊपर ऊपर ऐसे करके रख ली हूँ, पता नहीं चल रहा है, बहुत सारे फूल, सौ से भी ज़्यादा। और फूल तोड़ने के बाद ना मैं सुबह सुबह देखी तो और भी बहुत सारे बच गए थे, मेरे नज़र में नहीं आ रहे थे क्योंकि इतने सारे फूल है कि नज़र में नहीं आ रहे हैं। देखिए ये इसका जो बीच वाला हिस्सा कितना प्यारा लग रहा है, इसका पेटल्स कितना एकदम सफ़ेद कलर का बहुत ही प्यारा लगता है। दोस्तों आप भी अगर चाहेंगे तो एक लीफ से ही आप अभी ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि बारिश का मौसम में अगर अभी आप ग्रो करोगे तो ये जड़ पकड़ लेगा, तो शायद अगले साल ये फूल दे सकते हैं आपको। देखिए मैं इसके ऊपर और दबा दबा के ऐसे रखी हूँ, पता नहीं चल रहा है क्योंकि कितना सारा है, कैसे मैं अरेंज करूँ। तो कितना प्यारा लग रहा है। तो आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बताइएगा। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं। बाय बाय दोस्तों।